राधे राधे, जय माता की भक्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ Spiritual gyan sadhna में और आप सभी से अनुरोध करती हूँ कि Spiritual gyan sadhna को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। पितृ विसर्जन अमावस्या के दिन धरती पर आए पितरों को याद करके उनकी विदाई की जाती है। पूरे पितृ पक्ष में पितरों को याद ना किया गया हो तो अमावस्या को उन्हें याद करके दान करने और गरीबों को भोजन कराने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इस दिन सभी पितर अपने परिजनों के घर के द्वार पर बैठे रहते हैं। जय माता की, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। बताने के लिए कमेंट में जय माता की, राधे राधे अवश्य ही लिखिएगा। तो भक्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अत्यंत महत्वपूर्ण पूरे वर्ष की जो अमावस्या है, पितृ विसर्जनी अमावस्या, उसके विषय में। जैसा कि हम सभी जानते हैं, पितृ पक्ष चल रहा है और बस अब एक अंतिम दिन बचा है पितृ विसर्जन अमावस्या का, जो कि वर्ष में एक बार ही हमें मिलता है। पूरे वर्ष में वैसे तो हर महीने में अमावस्या की तिथि आती है, किंतु यह जो पितृ पक्ष की अमावस्या होती है, जिसे पितृ विसर्जन अमावस्या के नाम से जाना जाता है, इसकी महत्वता बहुत अधिक है। हिंदू धर्म में पितृ विसर्जन अमावस्या का विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन पितरों के निमित्त तर्पण, पिंडदान और दान जैसे कर्मकांड किए जाते हैं। आश्विन मास में आने वाले पितृ पक्ष के दौरान पितरों को शांति प्रदान करने के लिए कर्मकांड 16 दिनों तक चलते हैं। पितृपक्ष की शुरुआत भाद्रपद पूर्णिमा से होती है और इसके अंतिम दिन पितृ विसर्जन अमावस्या का के दिन पितृ विसर्जनी अमावस्या से होती है। पितृ अपने लोकों को वापस लौट जाते हैं। पितृ दोष को समाप्त करने और पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए धार्मिक ग्रंथों में कई उपाय बताए गए हैं, जिसमें से एक पितृ विसर्जन अमावस्या पर दान करने का सबसे महत्वपूर्ण उपाय माना जाता है। <clears throat> माना जाता है कि इस दिन दान करने से जीवन के सभी संकट और बाधाएं दूर हो जाती हैं। वेदों और पुराणों के अनुसार यदि किसी व्यक्ति ने पितृपक्ष के दौरान अपने पितरों को याद नहीं किया है तो सर्व पितृ अमावस्या के दिन तर्पण, पिंडदान और दान करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। पितृ अमावस्या पर पितरों को स्मरण करके और उनके प्रति दान करने से वे प्रसन्न होकर अपने लोक को जब जाते हैं और अपना आशीर्वाद अपने वंश के लोगों पर बनाए रखते हैं। वर्ष 2024 में पितृ विसर्जन अमावस्या कब है, चलिए जान लेते हैं। इस वर्ष 2024 में पितृ विसर्जन अमावस्या 2 अक्टूबर को है और इसी दिन पितृ विसर्जन अमावस्या का दान करने से अमोघ फल की प्राप्ति होती है। पितृ विसर्जन अमावस्या का हमारे हिंदू धर्म में बहुत अधिक महत्व है। कहा जाता है कि यदि इस दिन सभी लोग खुशी खुशी अमावस्या तिथि पर अपने पितरों को यदि याद करते हैं, उनके प्रति श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान आदि कार्य करते हैं और उन्हें विदा करते हैं, दीप दान करते हैं, तो बड़ी प्रसन्नता से वो अपने लोक को वापस चले जाते हैं। इसीलिए उन्हें खुशी खुशी पूर्ण रूप से सच्ची श्रद्धा के साथ पूजन इत्यादि करके उन्हें विदाई देनी चाहिए। जिन लोगों की मृत्यु पितृ विसर्जन अमावस्या या फिर किसी भी महीने की अमावस्या को हुई हो, उन लोगों का श्राद्ध भी अमावस्या की तिथि पर ही किया जाता है। और जिन लोगों की मृत्यु की तिथि हमें ज्ञात नहीं होती है, ऐसे लोगों का स्मरण करते हुए, ऐसे पितरों का स्मरण करते हुए, उनके प्रति अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उनका श्राद्ध भी पितृ विसर्जन अमावस्या के दिन ही किया जाता है। श्राद्ध पक्ष की अमावस्या को सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या इसीलिए कहा जाता है। इस दिन सभी को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। मान्यता है कि इस दिन सभी ज्ञात अज्ञात पितरों का श्राद्ध करने से उन्हें मोक्ष मिलता है। और हमने इस वीडियो में अभी तक आपको बताया कि सर्व पितृ विसर्जन अमावस्या किस दिन है और उसकी डेट क्या है। साथ ही इसका हमने ये भी बताया, महत्व भी बताया क्या है और इस दिन क्या करें क्या ना करें। आगे की वीडियो में आपको ये सभी जानकारी मिलने वाली है। तो आपसे निवेदन करते हैं, यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको महत्वपूर्ण वीडियोस का नोटिफिकेशन समय रहते मिल जाए और आप इसका पूर्ण रूप से लाभ उठा सकें। तो चलिए पुनः प्रारंभ करते हैं वीडियो। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी श्राद्ध पक्ष की अमावस्या पर कुछ विशेष उपाय करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृदोष भी कम होता है। तो आइए जान लेते हैं उन उपायों को। पीपल में पितरों का वास माना गया है। सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या पर पीपल के पेड़ पर जल अवश्य चढ़ाएं और गाय के शुद्ध घी का दिया जलाएं। सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या पर किसी ब्राह्मण को भोजन के लिए घर अवश्य बुलाएं या भोजन सामग्री जिसमें आटा, फल, गुड़ आदि का दान करें। इस अमावस्या पर किसी पवित्र नदी में काले तिल डालकर अर्पण करें, इससे भी पितृगण प्रसन्न होते हैं। साथ ही यदि आपके शहर में नदी नहीं है तो आप सूर्य देव की जब किरणें पूरी धरती पर चारों तरफ फैल जाएं, उसके बाद करीब 10-11 बजे के बाद आप एक स्टील के लोटे में थोड़ा गंगा जल, कच्चा दूध और थोड़ा सा गुड़ और थोड़े से काले तिल डाल लें और अपने पितरों को याद करते हुए, उन्हें स्मरण करते हुए दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके उन्हें ये जल अर्पित करें। जैसे आप सूर्य भगवान को जल देते हैं, वैसे ही दक्षिण दिशा की तरफ आपको मुख करके अपने पितरों के निमित्त भी जल देना चाहिए। और आपको मंत्र बोलना है, ओम सर्व पितृ चरण नमः, ओम प्रथम पितृ नारायणाभ्यो नमः, ऐसा मंत्र बोलते हुए अपने सभी पितरों के निमित्त आप नतमस्तक हो, उनको प्रणाम करें और अपनी श्रद्धा, अपना भाव उनके प्रति अर्पण करें। इसके अतिरिक्त अभी आपको हमने बताया कि आप घर में शुद्ध शाकाहारी सात्विक भोजन बनाकर उनको जिमाएं। अपने घर में बुलाकर नहीं कर सकते हैं तो कच्चा भोजन यानी सीधा निकालकर आप मंदिर देकर आएँ या भिजवा दें। सर्व पितृ मोक्ष अमावस्या पर अपने पितरों को याद करके गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए। इससे भी पितृ प्रसन्न व तृप्त होते हैं। इस अमावस्या पर चावल के आटे से पांच पिंड बनाएं और इसे नदी में प्रवाहित कर दें। अमावस्या पर गाय के गोबर से बने कंडे को जलाकर उस पर घी और गुड़ की धूप दें और सर्व पितृ देवताभ्यो अर्पण मस्तु बोलें। इस अमावस्या पर कच्चा दूध, जौ, तिल, चावल मिलाकर नदी में भी प्रवाहित कर सकते हैं। ये उपाय सूर्योदय के बाद ही करें। पितृपक्ष का आखिरी दिन पितृ अमावस्या, इस दिन कुल के सभी पितरों का श्राद्ध कर सकते हैं, फिर चाहे उनकी मृत्यु की तिथि का पता हो या ना हो, किंतु आप ऐसा कर सकते हैं। पुराणों और ग्रंथों के अनुसार पितरों को शांति देने और मोक्ष देने के बहुत से उपाय बताए गए हैं। यदि व्यक्ति द्वारा अपने पितरों के निमित्त कुछ खास मंत्रों का जाप किया जाए तो पितृ प्रसन्न होकर अपने लोक को जाते हैं। पितृपक्ष के दिनों में पितरों के लिए वैसे तो कई प्रकार के उपाय बताए गए हैं, लेकिन भगवान शिव का महामृत्युंजय मंत्र और माँ भगवती का गायत्री मंत्र जाप यदि पितरों के निमित्त किया जाए तो अत्यंत लाभ की प्राप्ति होती है। पितृदोष से मुक्ति और पितृजनित कष्टों से मुक्ति पाने के विषय में आपको हम कुछ बात बातें आगे बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ध्यान से सुनिएगा। पितृ विसर्जन अमावस्या पर पितरों को शांति देने और मोक्ष देने में भगवान शिव का महामृत्युंजय मंत्र तथा माँ भगवती का गायत्री मंत्र बहुत अधिक लाभदायक माना जाता है, जिससे पितरों को शांति मिलती है। पितृ विसर्जन अमावस्या पर ज्ञात, अज्ञात और जिन पितरों का श्राद्ध छूट जाता है उन सभी का श्राद्ध कर्म किया जाता है, उन सभी का तर्पण किया जाता है। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीमामृतात्। ये है महामृत्युंजय मंत्र। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। और ये गायत्री मंत्र, इन मंत्रों का जाप बहुत अधिक फलदायक सिद्ध होता है। पितृदोष से मुक्ति मिलती है और साथ ही पितरों की प्रसन्नता भी आपको प्राप्त होती है। तो इस दौरान पितृपक्ष के दौरान यदि नहीं कर पाए हैं तो सर्व पितृ विसर्जन अमावस्या जो है, इस दिन आपको इन मंत्रों का जाप करना चाहिए। यदि इस दिन हवन कर लेते हैं फिर तो क्या बात है। पितृ विसर्जनी अमावस्या के दिन हवन करें गायत्री मंत्र के साथ। इस दिन बहुत ही ज़्यादा पुण्यदायी, फलदायी माना जाता है हवन करना। इस दिन गीता का पाठ करना, सुंदरकांड का पाठ करना, भागवत कथा का श्रवण करना, पाठ करना बहुत ही ज़्यादा फलदायी माना जाता है। बहुत अधिक पूजा पाठ ना करें तो कम से कम थोड़ी पूजा भगवान के निमित्त अवश्य ही करें। इसके अतिरिक्त हमें कुछ बातें हैं जो वो ध्यान में रखनी चाहिए कि हमें इस दिन क्या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ है कि बालों को बिल्कुल भी ना कटवाएं। पितृ विसर्जनी अमावस्या जो है यह आश्विन मास की अमावस्या है और सबसे बड़ी अमावस्या है। इस दिन बाल बिल्कुल भी नहीं कटवाना चाहिए, नहीं तो गरीबी आती है। साथ ही शेविंग नहीं करना है, नेल्स कट नहीं करने। यदि नाखून बड़े हो गए तो थोड़ा इंतज़ार कर लें, पर इस दिन नाखून ना काटें। अगर हो सके तो कपड़े भी ना धोएं, क्योंकि किसी भी तरह का इस दिन ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जो कि हम गंदगी को दूर कर रहे हैं। मतलब कि आपके इस दिन सिर्फ और सिर्फ आपको जो करना है, घर को साफ़ सुथरा करके अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध, तर्पण, पूजा, दान, तप इत्यादि कार्य करने हैं। ना नाखून कटने हैं, ना बाल कटने हैं, ना शेविंग करनी है, ना कपड़े धोने हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखिए। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि काले वस्त्र ना पहने, नॉन वेज या फिर किसी तरह के प्याज लहसुन का प्रयोग घर के भोजन में इस दिन ना हो। किसी की बुराई ना करें, निंदा ना करें। और हाँ, इस दिन विशेष तौर पर ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करना चाहिए, साफ सफाई रखना चाहिए, किसी बड़े बुजुर्ग का अपमान ना करें, गाली गलौज ना करें और अपनी पत्नी बच्चों के साथ या किसी दूसरे व्यक्ति के साथ मारपीट भी नहीं करनी चाहिए। जो भी बुरी बातें होती हैं, कहने का तात्पर्य है जो बुरी आदतें कहलाती हैं, उन सभी का त्याग इस दिन करना चाहिए। इससे हमारे पितृ प्रसन्न होते हैं। घर की लक्ष्मी का अपमान कदापि ना करें। यदि और हाँ, जो हमारी माताएं बहनें हैं उनको भी समझना चाहिए कि जो उचित कार्य हों उन्हीं को करें। अनुचित कार्यों को करके घर के सदस्यों के मन में किसी भी तरह की कड़वाहट पैदा ना करें। और बहुत छोटी-छोटी सी ये बातें हैं, लेकिन जब हम इनको कर देते हैं तो वो बहुत बड़ी बन जाती हैं। इसलिए हमें इन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। तुलसी माता की सेवा करें, उनके समक्ष दीप प्रज्वलित करें, भगवान सूर्य नारायण को अर्घ दें, पितरों के निमित्त जल अर्पण करें। अपने घर की दहलीज पर शाम के समय देसी घी का एक दिया अवश्य जलाएं, जिसकी लौ दक्षिण दिशा की तरफ हो। साथ ही पीपल के पेड़ के नीचे भी एक दिया अवश्य जलाएं जिसकी लौ दक्षिण दिशा की तरफ हो। ये भी ध्यान रखें, गाय के देसी घी का ही ये दिया आपको जलाना है। इससे आपके जो पितृ हैं उनको उनका मार्ग प्रकाशित होगा और वो बड़ी ही प्रसन्नता के साथ भरपेट भोजन कर, पूरा दान लेकर और अपने प्रकाशित मार्ग से जब अपने लोक को जाएंगे तो वो आप पर खूब सारा प्यार और आशीर्वाद बरसाएंगे। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है।
देखिए, हम अपने अप, बड़ों के जाने के बाद उनका श्राद्ध करते हैं, तर्पण करते हैं, किंतु ऐसा भी ना करें कि घर में हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं या बच्चे हैं या हमने कोई पेट रखा है, जैसे कुत्ता है, गाय है, कोई भी है, वो भूखा रहे और हम पितरों के स्वागत की तैयारी कर रहे हैं, पितरों के प्रति जो पूजा है उसकी तैयारी कर रहे हैं। सबसे पहले आपके घर के जो लोग हैं, जैसे बड़े बुज़ुर्ग हैं, छोटे बच्चे हैं, उनको भोजन, उनके, उनका पेट भरवाएं किसी भी तरीके से। ऐसा नहीं करना है कि आप भोजन बना रहे हैं, पंडित जी का इंतज़ार कर रहे हैं, जब वो आ जाएंगे तभी सबको मिलेगा, अच्छी बात है, लेकिन कुछ ऐसा प्रबंध रखें कि जो आपके घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं, यदि वो बीमार हैं, दवाइयाँ लेते हैं, तो आपको उन्हें कुछ तो खिलाना ही है, तो उसका प्रबंध रखें। छोटे बच्चे हैं, उनको भूख लगती है, तो आप ऐसा ना करें कि आप उनको भूखा रखें और श्राद्ध तर्पण का कार्य कराएं, ये भी अच्छी बात नहीं होती है। इससे आपको पुण्य फल की प्राप्ति बिल्कुल भी नहीं होती है। तो इन विशेष बातों का ध्यान रखें। बड़े बुज़ुर्गों को, छोटों को, जो भी आपके घर में बाकी के लोग हैं जिनको भूख लगती है, जिनको आवश्यकता है पेट भरने की, भोजन करने की, उनको जो जिस तरह से भी आपको कराना हो, फल देना है, दूध देना है, बिस्किट देना है, जो भी देना है, या फिर कुछ दलिया खिचड़ी देनी है, वो सब प्रबंध आप अपना पहले कर लें। क्योंकि देखिए, जो पितरों के निमित्त भोजन तर्पण इत्यादि होता है वो तो वैसे भी अपराह्न काल में यानी दोपहर में ही अच्छा माना जाता है, तो तब तक आप आराम से अपने घर के बाकी सदस्यों का पेट भरवा दें, उनको भोजन करा दें, उसके बाद ही ये कार्य करें और सभी का सम्मान करें। ऐसा नहीं है कि उनके जाने के बाद ही उनको सम्मान मिलेगा, ऐसा नहीं करना चाहिए। जो सामने है सबसे पहले हमें उनका ध्यान रखना है, उसके बाद जो चले गए हैं हमें उनका ध्यान रखना है। सारी चीज़ों में बैलेंस बना के रखना है हमें, इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमारे घर से कोई भूखा लौट जाए और हम अपने पितरों के लिए ही भोजन बनाते रह जाएं, ये नहीं करना चाहिए। वैसे तो आज के टाइम में ऐसा कम ही होता है, लेकिन फिर भी हमें इन छोटी-छोटी बातों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। इसके अतिरिक्त अप जो हम श्राद्ध, दान, तर्पण इत्यादि कार्य करने वाले हैं, यदि मान लीजिए हम तर्पण नहीं भी कर रहे हैं, हमें हमारे घर में और भी लोग हैं, तर्पण इत्यादि कार्यों के लिए कुछ नियम ऐसा है, तो भी हम दान कर सकते हैं अपने पितरों के निमित्त। दान में आप जो भी पितृ आपके जो पहनते हो, जैसे कपड़ा, जैसे धोती, कुर्ता, कुर्ता पजामा, साड़ी, सोलह श्रृंगार का सामान, छाता और टोपी, गमछा, चप्पल, जूता, खाने पीने की उनकी पसंद की चीज़ें, दक्षिणा, ये सारी सामग्री आपको अपने पितरों के निमित्त किसी ब्राह्मण देवता को दान करनी है। यदि आप किसी गरीब को रोड पर देखें कि वो चप्पल नहीं पहने तो उसको चप्पल दिला दें, किसी को प्यास लगी है तो उसे पानी की बोतल दिला दें। ये छोटी-छोटी बातें, इनका ध्यान रखें।
इसी प्रकार से आप पितृ विसर्जन अमावस्या तिथि पर यदि कार्य करते हैं तो आपको अत्यंत पुण्य फल की प्राप्ति होती है। पीपल के पेड़ की पूजा अवश्य करें और दीप दान अवश्य करें। जब आप ब्राह्मण को भोजन कराएंगे, भूखे को भोजन कराएंगे या दान करेंगे, देखिए यदि आप ब्राह्मण को घर पर बुलाकर भोजन नहीं कर सकते हैं तो सीधा निकाल दीजिए। होता है कभी-कभी तबीयत ठीक नहीं है या फिर घर की जिम्मेदारियां बहुत हैं या कुछ ऐसा है कि हम घर पर ब्राह्मण देव को बुलाकर भोजन नहीं करा सकते, तो आप सीधा निकाल दें। कच्चा आटा, चावल, आलू, मिर्ची और नमक, गुड़, कुछ भी मीठा, शक्कर भी हो सकती है, गुड़ और कुछ फल और दक्षिणा, ये सारी चीज़ें रखकर हमें मंदिर में पंडित जी के निमित्त दान कर देनी चाहिए, उनको भिजवा देनी चाहिए। इसके बाद आप दक्षिण दिशा की तरफ लोटा भर के एक जल दे दें, पीपल के पेड़ में जल चढ़ाएं और शाम के समय दीपदान करें। छोटे-छोटे से नियमों का पालन करके अपने कुंडली के पितृदोष को समाप्त करके जीवन को खुशहाल बनाएं। अपने पितरों को खुशी-खुशी विदाई देनी है और जब हमारे पितरों का पेट भरा होगा और हम दिया प्रज्वलित करके अपनी दहलीज पर रखेंगे, पीपल के पेड़ के नीचे रखेंगे, और जब हमारे पितर अपने लोक को जा रहे होंगे, उस दिए के प्रकाश से उनका जो मार्ग होगा, जब वो प्रकाशमय होगा, वो उस पर चलते हुए जाएंगे। तो ये हम कल्पना कर सकते हैं इस बात की कि कितना अच्छा उनको, कितना खुशी महसूस होगी, वो किस तरह से आशीर्वाद भर भर के आशीर्वाद अपने परिवार के जनों पर लुटाएंगे, बच्चों को आशीर्वाद देंगे। किंतु यदि हम एक भी कार्य नहीं करेंगे, ना ही हम भोजन का कार्य करेंगे, ना ही दान का कार्य करेंगे, ना ही दीप दान का कार्य करेंगे, तो सोचिए उनके मार्ग में अंधेरा होगा, उनके पेट में भूख होगी और एक साल बाद वो धरती पर आएंगे। इस एक साल तक उनको कितनी तकलीफ़ होगी कि उन्हें भूखा रहना पड़ेगा, उनके मार्ग में अंधियारा ही अंधियारा होगा, उन्हें कितना कष्ट होगा। तो उनके कष्ट को यदि आप जब दूर करेंगे तो आपके जीवन का अंधियारा और आपके जीवन का कष्ट दूर होगा। इसलिए अपने पितरों के निमित्त ये सुंदर कार्य अवश्य करें, उन भोजन दान और दीप दान अवश्य ही करें। भूलिएगा मत, कल का दिन है, बुधवार का दिन है, शाम का समय आपको ध्यान रखना है, सूर्य डूबने से पहले पहले आपको दीपदान अवश्य करना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, यहीं पर हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। यदि आज की वीडियो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगे, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी ही बहुत ही अच्छी जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक सभी लोग खूब खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, स्वस्थ रहिए। आपके पितरों का आशीर्वाद आप पर सदा बना रहे। जय माता की, राधे राधे।